नमस्कार प्यारे साथियों, एक बार आप सभी के लिए फिर स्टेनोग्राफर की वैकेंसी आ चुकी है। और दोस्तों ये भर्ती आपकी हाईकोर्ट ऑफ गुजरात 16 अहमदाबाद की ओर से रहने वाली है। सो यहाँ पर 245 स्टेनोग्राफर की पोस्टें आ चुकी है, जहां डायरेक्ट आपका सिलेक्शन होने वाला है। और दोस्तों यहां पर आपका शॉर्ट हैंड का डिक्टेशन 4 मिनट का रहने वाला है। सो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहां दोस्तों आपके टोटल ओवरऑल 245 वैकेंसी जो कि स्टेनोग्राफर की रहने वाली है और आप सभी को यहां ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। सो आप 6/5/2024 से लेके 26/5/2024 तक दोस्तों सभी ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, आज का यह वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप भी चाहते हैं 2024 के अंदर सरकारी स्टेनोग्राफर लगना, तो दोस्तों एक बार इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों यहां आपकी स्टेनोग्राफर की दो प्रकार की वैकेंसी आ चुकी है। नंबर एक पे आपकी पोस्ट है इंग्लिश स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड की, जहां आपकी सैलरी एक लाख बयालीस हजार चार सौ रुपये पर मंथ रहने वाली है। सो नंबर सेकंड पे आपकी पोस्ट है इंग्लिश स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड की। दोस्तों इसकी आपकी सैलरी एक लाख छब्बीस हजार रुपये यहाँ पे पर मंथ रहने वाली है। सो आपकी टोटल ओवरऑल 245 वैकेंसी दोस्तों आ चुकी है। सो इसकी पूरी जानकारी हम आपको इस एक ही वीडियो में स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं, जैसा कि क्या आपका सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा, कौन-कौन कैंडिडेट्स कैसे यहाँ अप्लाई कर सकता है। सो दोस्तों यहाँ बात करें आपके एजुकेशन क्राइटेरिया की, तो नंबर एक पे आपकी पोस्ट है स्टेनोग्राफर इंग्लिश की दोस्तों ग्रेड सेकंड की, जिसमें आपसे ग्रेजुएशन के साथ साथ शॉर्ट हैंड की स्पीड 120 वर्ड पर मिनट मांगी गई है। और दोस्तों स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड में आपकी शॉर्ट हैंड की स्पीड 100 शब्द प्रति मिनट मांगी गई है और आपके पास एक ग्रेजुएशन होना चाहिए। दोस्तों ये बिल्कुल सरकारी गवर्नमेंट नौकरी रहने वाली है, सो आप बिल्कुल फ्रेशर भी यहां अप्लाई कर सकते हैं। सो अभी बात करें आपकी एज की क्राइटेरिया की, दोस्तों आप यहां पर 21 साल से लेकर 40 साल तक अप्लाई कर सकते हैं और रिजर्व कैटेगरी को दोस्तों यहाँ पे कैटेगरी वाइज छूट भी मिलने वाली है। सो उसकी भी पूरी जानकारी यहाँ पे इन्होंने दे रखी है। और दोस्तों अभी बात करें आपकी फॉर्म फीस क्या रहने वाली है। सो अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या आप एक्स सर्विसमैन हैं तो दोस्तों आपकी फॉर्म फीस 750 रुपए रहने वाली है और अदर कैंडिडेट्स के लिए 1500 रुपए यहाँ पे जो फॉर्म फीस रहने वाली है। और दोस्तों आपको 26/5/2024 से पहले ऑनलाइन अप्लाई करना है।
और दोस्तों यहां आपका चार मिनट का डिक्टेशन रहने वाला है, उसी के आधार पे आपका सिलेक्शन होगा। सो वो दोस्तों आप यहां पे देख सकते हैं चार सौ अस्सी शब्द प्रति मिनट यहाँ पे दोस्तों आपके जो बोले चार सौ अस्सी शब्द टोटल ओवरऑल आपका पैसेज दोस्तों रहने वाला है और चार मिनट में ये टोटल शब्द आपके जो है बोले जाएंगे। सो फ्रेंड्स, आप चाहते हैं रोजाना ऐसे ही सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाना, तो हमारे इस चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो एक बार ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों कोई भी डाउट्स आपकी इस भर्ती से संबंधित रहते हैं तो आप हमें वीडियो के कमेंट में पूछ सकते हैं। और दोस्तों यहां आप सभी को ऑनलाइन अप्लाई करना है छब्बीस पांच दो हजार चौबीस से पहले। सो दोस्तों इसका जो ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक है वो भी हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली है H C slash Ojas dot Gujarat dot G O V dot in. दोस्तों आप अप्लाई करने से पहले एक बार इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को आप जरूर दोस्तों रीड कर लीजिएगा, जो हमने हमारे Telegram channel study with HP Swami पे डाल रखा है। और दोस्तों ये आपकी बिल्कुल सरकारी गवर्नमेंट नौकरी रहने वाली है, जहां पे आप ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों आज के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बड़ी बम्पर सरकारी भर्ती के साथ।